स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में हम Class 12th की hindi पढ़ने वाले हैं। किताब है आरोह भाग दो और कविता का नाम है उषा, ठीक है। और इसकी इजी एक्सप्लेनेशन मैं आपको बता दूंगा, इससे फिर जो भी क्वेश्चन आएगा आप अपने एग्जाम में आसानी से कर पाओगे। और उससे पहले आपको बता दूं, अगर आपने इससे पहले की कविताएं और अपने hindi core के चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप आराम से जाके देख सकते हैं। साथ साथ और सब्जेक्ट के भी लिंक आपको प्लेलिस्ट के मिल जाएंगे, ठीक है, जैसे कि Political Science, History, Geography अगर आपके पास है तो आप वो भी जाके जरूर देखें। आइए आगे बढ़ते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आपके सामने है आपकी स्क्रीन पे, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और आके अपनी प्रॉब्लम्स भी बता सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं परिचय के साथ। आज की इस कविता के कवि हैं शमशेर बहादुर सिंह जी, ठीक है, इनको कवियों के कवि भी कहा जाता है। और उषा कविता में ये जो आज हम कविता पढ़ने वाले हैं, इसमें प्रातःकालीन यानी कि जो अर्ली मॉर्निंग का एक सुंदर तरीके से, ठीक है, जो एक सौंदर्य होता है सुबह सुबह टाइम, जो मतलब सुबह के टाइम की जो एक खूबसूरती होती है, ठीक है, जो वातावरण होता है, उसका यहाँ पे चित्रण और वर्णन किया गया है, ठीक है। तो जो प्रातः काल का काफी सुंदर तरीके से चित्रण किया है यहाँ पे शमशेर बहादुर सिंह जी ने। और इस कविता में भोर के बाद उषा काल के दौरान होने वाले सूर्योदय का सुंदर चित्रण किया गया है, यानी कि भोर का जो टाइम होता है उसके बाद जब उषा काल आता है, ठीक है, जिस टाइम पे सूर्योदय हो रहा होता है उस टाइम पे आसमान में क्या-क्या सुंदर चीजें घटती हैं, ये सब चीजें यहाँ पे कवि ने हमें बताया है, ठीक है। तो संदर्भ देखते हैं सबसे पहले क्या है इसका। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित तथा कवियों के कवि शमशेर बहादुर सिंह द्वारा रचित प्रसिद्ध कविता उषा से लिया गया है, ठीक है। तो ये संदर्भ हो जाएगा। अब आगे देखते हैं कविता की लाइनें क्या है। काव्यांश को मैं पढ़ता हूं। प्रातः नभ था बहुत नीला शंख जैसे, भोर का नभ राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है। तो इसका प्रसंग क्या होगा ये देखते हैं। इस काव्यांश में कवि ने भोर के बाद उषा काल के दौरान होने वाले सूर्योदय का सुंदर चित्रण किया है, ठीक है। मतलब जो सूर्योदय के टाइम जब मतलब जो सुंदर एक आसमान होता है, सुंदरता दिखती है जो आसमान में, उसका काफी अच्छी तरीके से चित्रण और वर्णन किया गया है, ठीक है। तो अब इसकी vykhya देखते हैं क्या होगी। प्रातःकालीन आकाश यानी आसमान का चित्रण करते हुए कवि हमें ये बताते हैं या कहते हैं कि सूर्योदय से पहले भोर के समय आसमान नीले शंख जैसा लग रहा था, ठीक है। बिल्कुल नीले शंख से यहाँ पे तुलना कर दी यहाँ पे आसमान की। नभ का मतलब आसमान होता है, ठीक है। आकाश का रंग रात की नमी के कारण ऐसा लग रहा था जैसे राख, ठीक है, ये थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको आप राख पढ़िए, राख से लीपा हुआ गीला चौका हो, ठीक है। चौका का मतलब क्या होता है, रसोई बनाने का स्थान। तो यहाँ पे ऐसा बताया गया है कि रात भर जो नमी रहती है और जो ओस रहती है उसके कारण क्या होता है कि मतलब आकाश को कंपेयर कर दिया गया है यहाँ पे, जैसे कि राख से लीपा हुआ गीला चौका होता है। अब कंपेयर क्यों किया गया है ये देखते हैं। प्रातःकालीन वातावरण में ओस होती है, नमी होती है और गीले चौके में भी यही नमी होती है, इसलिए यहाँ पे दोनों की समानता के कारण चौके को गीला बताया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे की लाइनें हैं, बहुत काली सिल जरा से लाल केसर से की जैसे धुल गई हो, स्लेट पर या लाल खड़िया चौक मल दी हो किसी ने। तो प्रसंग वही सेम रहेगा क्योंकि इसमें आपको कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि भोर के बाद उषा काल के दौरान यहाँ पे जो सूर्योदय के जो मतलब कारण जो सुंदरता वहां पे बढ़ती है सुबह के टाइम की, उसी का वर्णन किया गया है। तो हर प्रसंग में आप ये लिख सकते हो इस कविता के। तो आगे की लाइनें मैंने आपको बताई दी हैं। अब यहाँ पे व्याख्या देखते हैं। देखो, भोर के झुटपुटे में, ठीक है, मतलब झुटपुटे में अंधेरे और सूरज की उगती हुई लाली का मिश्रण ऐसा लगता है मानो बहुत गहरी काली सिल थोड़े से लाल केसर में घुल गई हो। सिल का मतलब क्या होता है? मसाला पीसने का पत्थर, आपने सुना होगा सिलबट्टा वगैरह। तो इसमें रात की तुलना आप एक तरीके से कह सकते हो ना, जो अंधेरा होता है उसकी तुलना किससे कर दी गई है? जो काली सिल होती है, जो काला पत्थर होता है मसाला पीसने का, और सूर्य की जो लालिमा होती है सुबह के टाइम जो सूरज लाली बिखेरता है उसकी तुलना केसर से कर दी मतलब कर दी गई है। तो अंधेरा काली सिल जैसा प्रतीत होता है और सूरज की लाली केसर की तरह लगती है, ठीक है, केसर लाल लाल सा होता है। यह वातावरण ऐसा लगता है मानो किसी ने काली स्लेट पर लाल खड़िया चौक मिट्टी पोत दी हो, ठीक है। एक बार और यहाँ पे तुलना कर दी जाती है कि जैसे कि काली स्लेट यानी कि अंधेरा और लाल खड़िया चौक मिट्टी यानी कि सूर्य की लालिमा। तो यहाँ पे इस तरीके से दो दो तरीके से हम देख सकते हैं कि कैसे कंपेरिजन किया गया है। आगे की लाइनें हैं, नील जल में या किसी की गौर झिलमिल देह जैसे हिल रही हो और जादू टूटता है इस उषा का अब सूर्य उदय हो रहा है। इसका प्रसंग भी वही रहेगा जो मैंने अभी तक आपको बताया है, ठीक है। अब इसकी व्याख्या समझते हैं क्या है। तो भोर के समय यानी कि सूर्योदय होने से जस्ट थोड़ा सा पहले जब आकाश में गहरा नीला रंग छा जाता है और सूरज की श्वेत आभा दिखने लगती है तो उस समय का सौंदर्य ऐसा प्रतीत होता है मानो नीले रंग के जल में किसी सुंदरी की गोरी देह झिलमिल कर रही हो, यानी कि चमचमा रही हो। देह का मतलब बॉडी, ठीक है, किसी सुंदरी की जो बॉडी है वो एकदम चमचमा रही हो किसी परी के समान, ऐसा लगता है सूरज जब निकलने वाला होता है नीले आसमान में, ठीक है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से लगता है सूरज, नीला आसमान होता है सुबह के टाइम, और ये देखो ऐसा लग रहा हो कि कोई सुंदरी की जो देह है चमचमाती हुई वो दिख रही हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब इसमें क्या है, कुछ समय बाद जब सूर्योदय हो जाता है तब उषा के पल पल बदलते रंगों का सौंदर्य एकदम छूमंतर हो जाता है। आप सुबह सुबह उठ के कभी देखना, सूर्योदय होने, मतलब होने से पहले आसमान में जब आप देखोगे तो रंग अलग होता है, थोड़ी देर बाद फिर अलग होता है, थोड़ी देर बाद फिर अलग रंग हो जाता है। तो ये जो पल पल रंग बदलते रहते हैं, ये कहाँ पर, ये मतलब ये चीज कब रुक जाती है, जब सूर्योदय पूरी तरीके से हो जाता है, ठीक है। अर्थात सूर्योदय हो जाता है और प्रकृति के जो रंग होते हैं सुबह के सुंदर सुंदर। अब आप ये बताओ, क्या सूर्योदय होने से पहले ऐसा सुंदर आसमान आपको दिखता है?
या मतलब सूर्योदय होने के मतलब बाद मैं कहना चाहता हूँ कि सूर्योदय जब हो जाता है तो उसके बाद इतनी सुंदरता आसमान में दिखती है? नहीं दिखती, क्योंकि प्रकृति के जो रंग होते हैं वो भोर के समय उषा काल के अंदर ही हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं, इसका विशेष देखते हैं क्या होगा। भाषा सहज है, बहुत सरल भाषा है और संस्कृत निष्ठ hindi का प्रयोग किया गया है, मुक्त छंद का प्रयोग किया गया है, विभिन्न अलंकारों का सुंदर तरीके से प्रयोग किया गया है, जैसे कि उपमा, अनुप्रास, ठीक है, उत्प्रेक्षा, और उषा का मानवीकरण किया गया है यहाँ पे, तो हम कह सकते हैं मानवीकरण अलंकार भी है। और प्रतीकों का भी सुंदर इस्तेमाल किया गया है, जैसे कि नीला जल, ठीक है, और गौर झिलमिल देह, ठीक है, स्लेट, ये आप कह सकते हो कि किस तरीके से प्रतीकों का इस्तेमाल किया गया है, केसर। और अगर मैं आपको बताऊं शंख जैसे में उपमा है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक तरीके से तुलना की जा रही है। कविता के वर्णन में चित्रात्मकता है, जब आप लाइनों को पढ़ोगे तो आपके दिमाग में एक चित्र बनेगा सुबह का, ठीक है। तो इसी के साथ कविता खत्म होती है। अगर कविता पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें, और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए अपने ग्रुप्स में और अपने फ्रेंड्स में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।